Hello everyone, this is UTKARSH Shukla from UTKARSH EDUCATION. Bal Vikas for all exam series के लेक्चर्स में, जिसके ज़रिए बाल विकास किसी भी एग्ज़ाम में आता हो, आप में उसमें नंबर अच्छे से अच्छे आ सकें, कोई भी क्वेश्चन आपके पढ़े से बाहर ना आए, उसके लिए जो सीरीज चल रही है उसमें आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे स्टर्नबर्ग का त्रितंत्र बुद्धि का सिद्धांत। ठीक है, तीन प्रकार की बुद्धियों के तंत्र को मिला के इन्होंने एक सिद्धांत दिया है, उस सिद्धांत को आज हम पढ़ने वाले हैं। अगर आपको लेक्चर समझ में आता है, कुछ लाभ मिलता है, then please subscribe my YouTube channel and like this video and join me on Telegram for discussion and PDFs. Telegram का नाम लिंक में मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसका नाम भी UTKARSH EDUCATION ही है। ओके, चलो आओ बिना टाइम बर्बाद के पढ़ना शुरू करते हैं। देखो, स्टर्नबर्ग ने सिद्धांत उन्नीस सौ चौरासी में दिया है। त्रितंत्र बुद्धि का सिद्धांत कहा जाता है, जिसे सूचना संसाधन भी बोला जाता है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि तीन प्रकार के तंत्र होते हैं जिनके द्वारा कोई भी व्यक्ति सूचनाओं का संसाधन करके समस्याओं का समाधान करता है। समस्या से संबंधित जो सूचना होगी उसको समझा और उसके हिसाब से उसने अपनी बुद्धि के तंत्र का यूज किया और उसका सॉल्यूशन निकाला। ठीक है, इन्होंने अपनी किताब में ये बताया है बियॉन्ड आईक्यू, बियॉन्ड आईक्यू किताब लिखी, उसी में इस सिद्धांत का उल्लेख किया है। ठीक है, अब इनके अनुसार त्रितंत्र पर बाद में आएंगे। मूल रूप से इन्होंने ये कहा है कि बुद्धि के ना विभिन्न घटक होते हैं, विभिन्न प्रकार होते हैं, विभिन्न प्रकार के उसमें मूल कौशल जुड़े होते हैं। जैसे कि बुद्धि, अभी नीचे नहीं देखना है कि क्या मतलब उन्होंने प्रकार बताया। जैसे इस बात को ऐसे समझो कि किसी बुद्धि के तीन मतलब दो प्रकार हैं, शारीरिक बुद्धि और व्यवहारिक बुद्धि या मानसिक बुद्धि, जो भी तुम्हें बोल रहा हूँ। तो शारीरिक बुद्धि संबंधित कोई मूल कौशल उसके पास होगा, चलना, बैठना, उठना, दौड़ना, ये सब मूल कौशलों में आएंगे। ठीक है, अब आओ आगे, प्रत्येक घटक के आधार पे उसका जो घटक होगा उसके उस कोई समस्या आएगी, वो समस्या उसकी बुद्धि दिमाग में जाएगी, विभिन्न घटकों में उस समस्या से संबंधित जानकारी जाएगी और उसके आधार पे व्यक्ति को विशेष सूचनाएं मिलेंगी, विशेष डेटा मिलेगा कि इस तरीके से देखोगे अगर इस समस्या को तो ऐसे करना पड़ेगा, दूसरे तरीके से देखोगे तो ऐसे करना पड़ेगा। उसे फिर वो जांचेगा, परखेगा कि किस तरीके से करना है और उचित समाधान को चुन के फिर वो उस समस्या को सॉल्व करेगा। इस तरह से होता है। ये प्रक्रिया के पांच चरण बताए गए हैं। पांच चरण ये हैं, देखो, पहले समस्या आएगी, समस्या आएगी तो उस समस्या को वो इनकोड करेगा, सूचनाओं की पहचान करेगा कि इस समस्या से संबंधित जानकारी क्या-क्या है, मुझे इस समस्या को समझने के लिए क्या-क्या पता होना चाहिए।
उसके बाद वह अपने दिमाग में अनुमान लगाएगा कि अच्छा ये सब समस्या है, ये सब सॉल्व करना है, कैसे कर सकता हूँ, तो अंदाज़ा लगाएगा, पुराने अनुभव सोचेगा, नए तरीके सोचेगा, जो ज्ञान और अनुभव होगा उसका यूज करेगा अंदाज़ा लगाने में। अंदाज़ा लगाने के बाद वो अपने दिमाग में पूरी प्रक्रिया को चलाएगा कि अच्छा मैंने अगर ये किया तो ऐसे हो सकता है। पूरी प्रक्रिया जब चल जाएगी उसमें से फिर जो सबसे बढ़िया प्रक्रिया होगी उसका यूज करेगा वो एप्लीकेशन में, और उसके बाद जो समस्या का समाधान होगा एप्लीकेशन के बाद उसको समझेगा कि कितना इफ़ेक्टिव रहा, कितना इफ़ेक्टिव रहा। बुद्धि के अब त्रितंत्र का सिद्धांत, तो त्रितंत्र को भी तो डील करना है, तीन तंत्र को जो घटक इन्होंने बोले हैं। तो तीन तंत्र में पहली है घटकीय बुद्धि, विश्लेषणात्मक बुद्धि, मतलब सोचने और समस्या को हल करने का प्रयोग करना, हल करने में प्रयोग किया जाता है। तो तुम्हें समस्या को हल करने में तो सभी का प्रयोग होगा, ये सोचो कि ये मानसिक व्यवस्था है, सोचने की व्यवस्था है। इसमें एक होता है कि समस्या को समाधान सोचना है और उसके लिए योजना बनाने का जो काम है उसको मेटा घटक करता है। योजना बनने के बाद उसे ला, उसे यूज भी करना, उसका इस्तेमाल करना प्रदर्शन घटक करता है, ठीक है। और उसके बाद जो निष्कर्ष तुम निकालोगे उसे नई जानकारी में जोड़ना या समस्या समाधान करते वक्त कुछ नया पता चल जाए तो उसे भी जोड़ना ज्ञान अधिग्रहण घटक करता है। अब चूंकि नई जानकारी है तो सबसे पहले उसका अमूर्त चिंतन भी हो सकता है, इसीलिए उसको यहाँ भी लिख दिया गया है, लेकिन तुम्हें ऐसे दिमाग में रखना है, योजना बनाना, लागू करना और नई जानकारी जोड़ना। उसके बाद दूसरा घटक अनुभव और रचनात्मक बुद्धि। पहला था सोचने वाला, समस्या समाधान संबंधित था, ये है अनुभव से सीखना। जो डेली के नॉर्मल अनुभव हो रहे हैं उनमें उनसे तुम सीख गए और नई नई तरीकों से समस्या सुलझाने की क्षमता पैदा करने लगे, जिससे जो तीसरा पार्ट था ना अमूर्त चिंतन वाला, पिछले घटकीय बुद्धि का जो तीसरा पार्ट था ज्ञान अधिग्रहण, उसको बढ़ाने के लिए इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा होता है। जैसे जब पहली बार समस्या मिली होगी अनुभव के समय तो नवीन जो बुद्धि का भाग है उसको तुमने यूज किया, और जब कोई समस्या डेली मिलने लगे तो धीरे धीरे वो ऑटोमेटिक हो जाती है। जैसे पहली बार गाड़ी चलाई होगी तो कुछ समस्या का सामना करना पड़ा होगा तो वो नवीन में आएगा, लेकिन जब रोज़ अब धीरे धीरे तुम सीख गए रोज़ गाड़ी चलानी तो अब वो ऑटोमेटिक हो गई है, ठीक है। अब तुम्हारा दिमाग अपने आप उन चीज़ों को करता है जो गाड़ी चलाने के लिए ज़रूरी होती हैं।
और आखिरी भाग है व्यवहारिक बुद्धि, संदर्भात्मक बुद्धि, रोजमर्रा के कार्यों से निपटने की क्षमता। इसका अर्थ ये होता है कि समाज या पर्यावरण, इनसे जब डील करना होता है तो व्यवहारिक बुद्धि का प्रयोग होता है। रोजमर्रा के कार्य पिछली वाली में भी थे जब अनुभव के आधार पर हो रहे थे, लेकिन ये समाज के साथ है। तो मैं लोगों के साथ डील कैसे करना है, अपने आसपास के वातावरण के साथ डील कैसे करना है, उसके लिए इस प्रकार की बुद्धि का प्रयोग होगा। इसके भी तीन भाग हैं। अनुकूलन, पर्यावरण के हिसाब से अपने आप को डालो, ऑफिस का माहौल कैसा है उस हिसाब से अपने आप को डालो, उस हिसाब से ड्रेस पहन के आओ, एग्जाम हॉल में क्या-क्या चाहिए उस हिसाब से अपने आप को डालो और वो चीज़ें लेकर जाओ। चयन, अब तुम घर में रह लिए, ऑफिस में रह लिए, अब व्यवस्था तुम बाहर निकले मान लो, अब तुम सोच रहे हो कि कुछ नया व्यवस्था की जाए, तो पिछले वातावरण में तुम्हें कितना चीज़ें अच्छी लगी और कितनी चीज़ें बुरी लगी, उस हिसाब से तुम अपने नए घर नए ऑफिस में जाना पसंद करोगे, तो इसी को चयन कहा जाता है। और आकार देना कि जिस ऑफिस जिस घर में बैठे हो उसको अपने हिसाब से बदलने आओ, बदलने का कार्य जब शुरू करो। जब पहली बार किसी घर में गए या किसी घर को ख़रीदा या घर बनवाया तो तुमने उसमें कुछ चेंज भी तो किए होंगे अपने हिसाब से, उसी को आकार देना या शेपिंग कहा जाएगा। ये तीन चीज़ें ज़्यादा ज़रूरी नहीं हैं, ये बस ऐसी लिखी हुई हैं, इनको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं, कभी पूछी नहीं जाती हैं। ठीक है, इस छोटे से लेक्चर में स्टर्नबर्ग के त्रितंत्र बुद्धि के सिद्धांत को मैंने आपको पढ़ाया। Please like my video and subscribe my YouTube channel. जय हिंद।